एक्सरसाइज के अंदर जो आपके ग्रामर क्वेश्चंस है वो एज इट इज़ नहीं आने वाले हैं, बाहर के क्वेश्चंस आएंगे। मुझे ग्रामर हार्ड लगता है, मैंने पहले ध्यान नहीं दिया इंग्लिश में, उसी की वजह से हमारे मार्क्स कटते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को एक खुशखबरी दे देती हूँ। Hello everyone, welcome back to the channel. So आज हम करने वाले हैं चर्चा English Subject में आपको कौन-कौन से ग्रामर पढ़ने हैं अपकमिंग 2023 जो बोर्ड एग्जामिनेशन होने वाला है उसके लिए, ठीक है। सो बहुत ज़्यादा आप लोग कंफ्यूज रहते हो, बहुत ज़्यादा परेशान रहते हो कि मुझे ग्रामर हार्ड लगता है, मैंने पहले ध्यान नहीं दिया इंग्लिश में, उसी की वजह से हमारे मार्क्स कटते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को एक खुशखबरी दे देती हूँ, आप लोग बहुत ज़्यादा इससे खुश हो जाओगे ये जानकर कि आपके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में English Subject में ग्रामर का वेटेज कम होता है। मैक्स टू मैक्स आपको आठ मार्क्स के क्वेश्चंस यहाँ पे देखने को मिलेंगे ग्रामर टॉपिक से, ठीक है। सो, आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि आपको कौन-कौन से ग्रामर के टॉपिक्स पढ़ने हैं, because होता क्या है हमको पता ही नहीं होता है कि कौन-कौन से ग्रामर हमको आएंगे, because paper pattern में और ना ही कहीं पे दिया हुआ है, राइट। तो मैंने पिछले दस पंद्रह साल की क्वेश्चंस पेपर, इंग्लिश के क्वेश्चन पेपर को एनालाइज करी हूँ, साथ ही साथ आपका क्वेश्चन बैंक, आपके पेपर पैटर्न, दुनिया भर की डाइजेस्ट, नवनीत, रिलायबल, टारगेट, सबको एनालाइज करने के बाद एक लिस्ट तैयार करी हूँ और मैं आपको गारंटी देती हूँ कि इसी लिस्ट के अंदर से आपको ग्रामर पूछा जाएगा। साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगी इस लिस्ट के अंदर सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन सी है। आप पहले ये सारी टॉपिक्स को पढ़िए, ये सारी टॉपिक्स आपकी पढ़ के हो जाती है, उसके बाद अगर आपके पास टाइम बचता है तो ये छोटी मोटी टॉपिक्स को भी पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मैं सारे टॉपिक्स आपको बताने जा रही हूँ, इसलिए पेन पेपर लेके रेडी हो जाइए और सारी टॉपिक्स को लिखिए, because इसमें से कुछ कुछ टॉपिक्स ऐसी है जो बहुत बड़ी है, जैसे टेंसेस, इसमें बारह अलग अलग प्रकार के आपको टेंसेस पढ़ने होते हैं, है ना। दूसरी तरफ छोटा सा अपना कोलोकेशन, प्रीफिक्स, सफिक्स, एक बार आपको समझ में आ गया तो कर लोगे, है ना। डिग्री ऑफ कंपैरिजन इतनी बड़ी टॉपिक है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट इतनी बड़ी, एक्टिव पैसिव इतनी बड़ी टॉपिक, बड़ी टॉपिक मतलब उसमें रूल्स एंड रेगुलेशन ज़्यादा आ जाते हैं, तो हमको कम से कम तीन चार दिन लगता है रूल रेगुलेशन को समझने के लिए, सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। सर हम मैथ्स में करते हैं, पहले रूल समझते हैं फिर उसको अप्लाई करते हैं। एक चीज़ याद रखना, आपके इंग्लिश एग्जाम में टेक्स्ट बुक से रिलेटेड कोई क्वेश्चंस नहीं आएंगे, एक्सरसाइज के अंदर जो आपके ग्रामर क्वेश्चंस है वो एज इट इज़ नहीं आने वाले हैं, बाहर के क्वेश्चंस आएंगे। अगर आपको रूल पता है, अगर आपको टॉपिक का मतलब पता है तो ही आप उसको सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। आपको लिस्ट दे रही हूँ, ये लिस्ट वाइज ही आप अपने ग्रामर के टॉपिक को फॉलो करना। पता चला आप एक्टिव पैसिव को पहले कर रहे हो और टेंस को लास्ट में कर रहे हो तो आप पगला जाओगे, because active voice and passive voice आपको टेंसेस एंड मॉडल ऑक्सिलरी के बाद ही समझ में आएगी। तो एक सीक्वेंस फॉलो होता है, जैसे कि हमने मैथ सब्जेक्ट में कैसे करे थे, पहले हम प्लस माइनस डिवाइड मल्टीप्लिकेशन ये सब करें, फिर उसके बाद फॉर्मूलेस पे गए, उसके बाद थ्योरम्स पे गए, है ना। तो वैसे ही इधर पे है ग्रामर में कौन सी टॉपिक पहले पढ़नी है, वो सब बेस है, फाउंडेशन है, उसके बाद बड़ी, फिर बड़ी, फिर बड़ी, ऐसा, ठीक है। तो सबसे पहली टॉपिक जो आपको ग्रामर जब स्टार्ट कर रहे हो पढ़नी है वो है टेंसेस। टोटल कितने टेंसेस पढ़ने होते हैं आपको? टोटल बारह टेंसेस होते हैं। आज मैं बस आपको लिस्ट बताने वाली छोटी सी वीडियो है। कौन से टॉपिक का एक्सप्लेनेशन चाहिए कमेंट सेक्शन में लिख देना, ठीक है, मैं उसके लिए आपको वीडियो लेकर आऊंगी। तो सबसे पहला ग्रामर का टॉपिक हमारा है टेंसेस, इसी से आपको शुरुआत करनी है। टोटल बारह टेंसेस अपने को पढ़ने हैं। सेकेंड टॉपिक अपने को पढ़ना है मॉडल ऑक्सिलरी, ठीक है। Can, could, may, might, must, should, ये सारे अपने मॉडल ऑक्सिलरीज होते हैं। थर्ड अपने को पढ़ना है types of sentence. Types of sentence में आपको एक्सक्लेमेटरी, इंटरोगेटिव एंड असर्टिव, ये तीन सेंटेंस आपको पढ़ने हैं। फोर्थ अपना है articles, a an and the. आपके एग्जाम में आ गया आर्टिकल लिखो तो आपको ए एन द, ये तीन में से ही कोई एक आंसर आपको लिखना होता है, ठीक है। Preposition, in, at, from, after, before, ठीक है, ये सारा अपना होता है प्रीपोजिशन। तो आज मैं बस लिस्ट बता रही हूँ, आज एक्सप्लेनेशन नहीं है इसकी, आप लिस्ट बनाओ, ठीक है। राइटिंग स्किल का भी बता चुकी हूँ क्या क्या राइटिंग स्किल पढ़नी है, पेपर पैटर्न नेक्स्ट वीडियो में आपको आने वाला है, आज ग्रामर बता रही हूँ, ठीक है। Study the exam before study for the exam, ठीक है। एग्जाम को पढ़ो, एग्जाम में क्या आने वाला है उसके बारे में, ठीक है, ये चीज़ याद रखना है। उसके बाद अपना नेक्स्ट आपको क्या पढ़ना है, टॉपिक नंबर सिक्स जो कि होगा question tag and rhetorical question. Question tag आपने पढ़ी ही होगा बचपन में, हम सबको आता है। तो क्वेश्चन टैग अगर आपको आ जाता है, क्वेश्चन टैग का ही इनवर्स आप बोल सकते हो रिथोरिकल होता है। तो आपके एग्जाम में रिथोरिकल क्वेश्चंस आते हैं। पिछले छः सात सालों से इंग्लिश बोर्ड पेपर में रिथोरिकल क्वेश्चंस आ रहे हैं। अभी जो बोर्ड एग्जाम हुआ ट्वेंटी ट्वेंटी टू में, उसमें भी रिथोरिकल क्वेश्चंस ही आए थे। सेवन्थ अपना है infinitive and gerund. Infinitive and gerund, इसको लिख लो। टॉपिक नंबर एट अपनी क्या है, degree of comparison. Degree of comparison, इसमें अपने को positive degree, comparative degree and superlative degree, ये तीन डिग्री अपने को पढ़नी है। नाइन्थ अपना टॉपिक है एक्टिव पैसिव, अब आपको पढ़ना है, ठीक है। ये सारी टॉपिक पढ़ने के बाद ही आपको एक्टिव पैसिव को पढ़ना है। इसका दूसरा नाम होता है चेंज द वॉइस, ठीक है। फिर सबसे खतरनाक टॉपिक अपने इंग्लिश ग्रामर की <laughs> इतने खतरनाक, मतलब इतने सारे रूल्स हैं ना इसमें, इतने सारे रूल्स हैं, आप सबको पता है डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच, जिसका दूसरा नाम है नरेशन, ठीक है। तो ये आपको पढ़ना है कब, tenses, modal auxiliary and degree of comparison के बाद ही, अदरवाइज आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो ये अपना हो गया टेंथ टॉपिक। इलेवेंथ टॉपिक आपको क्या पढ़नी है, ये सब कुछ आपको एग्जाम में सेंटेंस दिए होते हैं, फिर वो उस, उस सेंटेंस में से आपको बोलता है ये वर्ड निकालो, उसकी बजाय ये वर्ड डालो। फॉर एग्जाम्पल रिमूव टू, ठीक, add so that, rewrite sentence by beginning with not only but also, no sooner than, either, neither. तो ये मैं लिस्ट दे रही हूँ इधर पे स्क्रीन पे देख लो। ये सारी चीज़ें आपको एग्जाम में आती है ग्रामर के रूप में, जो पूछा जाता है सेंटेंस में आपको क्या करना है, या तो कोई चीज़ ऐड करनी है या तो कोई चीज़ रिमूव करनी है, ठीक है। Next topic W H question. यहाँ पे आपको बोला जाता है कि इसका डब्ल्यू एच क्वेश्चन बनाइए। डब्ल्यू एच क्वेश्चन यानी वो सारे क्वेश्चन जो डब्ल्यू एच से स्टार्ट होते हैं, Who, what, where, when, ये सारे क्वेश्चन से आपको अपने आंसर की शुरुआत करनी होती है। सिंपल से, ज़्यादा हार्ड नहीं है। नेक्स्ट टॉपिक अपना थर्टींथ वाला क्या है, जल्दी से लिख लो, स्पॉट दी एरर, ठीक है। स्पॉट दी एरर, स्पॉट मतलब कि देखना, एरर मतलब गलती। एक सेंटेंस दिया होगा, उस सेंटेंस में गलती होगी, उस गलती को आपको देखना है, सिर्फ देखना नहीं है, करेक्ट भी करना है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, एक सेंटेंस में गलती की होगी, उसको आपको करेक्ट करना है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक अपना जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर साल आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आता ही आता है, जो कि है सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स। सिनोनिम्स मतलब कि एक वर्ड आपको दिया होगा, बोलेगा इस वर्ड का सेम मीनिंग पैसेज में से ढूंढ के लिखिए, या तो फिर एंटोनिम्स यानी कि अपोजिट वर्ड, विरुद्धार्थी एक दिया होगा, इसका अपोजिट वर्ड पैराग्राफ में से ढूंढ के लिखिए, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस साल भी आया था, ठीक है। उसके बाद अपना है सिक्सटीन, ये ग्रामर तो नहीं है बट आपको पोएम्स में कंपलसरी पूछा जाएगा, जो कि है फिगर ऑफ स्पीच। आपको फिगर ऑफ स्पीच पढ़नी है, ठीक है। आप सर्च करो यूट्यूब में figure of speech by Shafaque Naaz, मैंने ऑलरेडी फिगर ऑफ स्पीच समझाई हूँ, वैसे उसमें बहुत सारे मैंने पार्ट्स में समझाई हूँ, बट मैं सोच रही हूँ एक ही वीडियो में आपको सारी फिगर ऑफ स्पीच समझा के मामला खत्म करूँ, ठीक है। तो वो वीडियो बहुत जल्द आने वाली है। उसके बाद अपना है सेवनटीन्थ नंबर पे कंपोज द पोयम। ये ग्रामर नहीं है, देखो ये पोयम सेक्शन का है, ठीक है। फिगर ऑफ स्पीच ग्रामर नहीं है, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, बट मैं यहाँ पे लिस्ट में ऐड कर रही हूँ ताकि आप इसको भूलो नहीं कभी भी, ठीक है। कंपोज द पोयम मतलब क्या है कि आपको एक टॉपिक दी गई होगी, उसमें आपको बोला जाएगा कि चार लाइन की पोयम बनाओ, ठीक है। तो थोड़ा राइमिंग वर्ड उसमें खेल आ जाता है ना, पोयम में राइमिंग वर्ड का इस्तेमाल होता है, तो राइमिंग वर्ड अगर आप कर रहे हो तो आपका ये कंपोज द पोयम भी हो जाएगा। तो लिस्ट में रखो ताकि आप इसकी प्रिपरेशन करो और उसको आप नेग्लेक्ट ना कर दो, ठीक है। उसके बाद यहाँ तक तो क्या थे अपने, यहाँ तक ये जो सत्रह टॉपिक थे ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये सारे टॉपिक को पहले आप करो क्योंकि ये सारे टॉपिक आपके पिछले दस पंद्रह सालों से आते आए हैं। अब इसके अलावा कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो आपके syllabus में, टेक्स्ट बुक में मेंशन है बट आज तक आए नहीं है, ठीक है। तो इसको भी हम लिस्ट में डाल देते हैं, बट ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, टाइम बचा तो कर लेंगे, ऐसी वाले टॉपिक्स है। तो कौन कौन से वो टॉपिक, चलो आ जाते हैं। क्वेश्चन टॉपिक नंबर एटीन अपना है कोड मिक्सिंग। कोड मिक्सिंग मतलब क्या होता है, आज के ज़माने में हम जो भी कम्युनिकेशन करते हैं दो भाषा को मिला के बातें कर देते हैं, इंग्लिश हिंदी को मिला देते हैं, मराठी हिंदी को मिला के बातें कर देते हैं ना। तो आपके एग्जाम में आते हैं ये पैसेज दिया हुआ है, इसमें से कोड मिक्सिंग वाले कोई भी दो वर्ड लिखो, जैसे कि डबल धमाका, डबल इंग्लिश वर्ड है, धमाका हिंदी वर्ड है, तो ये कोड मिक्सिंग हो गया, है ना। आमची मुंबई, आमची मराठी वर्ड है, मुंबई इंग्लिश वर्ड है, तो आमची मुंबई कोड मिक्सिंग हो गया, सिंपल सा है, है ना। syllabus में बट आया नहीं आज तक, हो सकता है आपके कॉलेज वाले डाल दे, इसलिए करना है, ईजी है। नेक्स्ट नाइनटीन टॉपिक अपना है वर्ड रजिस्टर, बहुत ईजी है। मतलब रजिस्टर मतलब क्या होता है, आपके टीचर के पास रजिस्टर है, क्लास ट्वेल्थ का रजिस्टर, यानी क्लास ट्वेल्थ के अंदर जो भी बच्चे हैं, जो भी चीज़ें हैं, जितने भी इवेंट क्लास ट्वेल्थ में होते हैं वो सारे रजिस्टर में लिखे होते हैं। तो मैं आपको अगर बोलूँगी कि आपको हॉस्पिटल वर्ड के ऊपर रजिस्टर बनाना है तो आप क्या करोगे? हॉस्पिटल में सिर्फ डॉक्टर होते हैं क्या? नहीं, हॉस्पिटल में डॉक्टर होते हैं, नर्स होते हैं, कितने सारे मेडिसिन होती है, क्या क्या होता है। तो वर्ड रजिस्टर मतलब क्या, एक टॉपिक दी गई होगी आपको, एक दो मार्क्स के लिए बोला जाएगा इसका रजिस्टर बनाओ, यानी कि आप ऐसा सोचना इस टॉपिक ये वर्ड को देख के मेरे दिमाग में क्या क्या आ रहा है सब आपको लिख कर आ जाना है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल दूसरा एग्जाम्पल लेते हो, आपको बोलेगा बिल्डिंग, इसके ऊपर वर्ड रजिस्टर बनाओ, तो बिल्डिंग को देख के आपके दिमाग में क्या क्या आता है, सीमेंट आता है, स्टेयर्स आता है, फ्लोर आता है, विंडो आता है, पीपल आते हैं, ये सारी चीज़ें आपको लिख देनी है, ठीक है। तो अपना है कोलोकेशन। कोलोकेशन मतलब कि दो वर्ड को मिला के एक वर्ड जब बन जाता है उसको हम बोलते हैं कोलोकेशन, ठीक है। फिर ट्वेंटी वन अपना टॉपिक है प्रीफिक्स एंड सफिक्स। सबको पता है वर्ड के पहले यानी प्रीफिक्स, वर्ड के बाद यानी सफिक्स। एग्जाम्पल रिस्पेक्ट एक वर्ड है, इसके स्टार्टिंग में अगर मैं डिस लगा दूंगी तो ये क्या बन जाएगा, न्यू वर्ड बन जाएगा डिसरिस्पेक्ट, है ना। वर्ड के पहले जो भी चीज़ लगती है और उसकी वजह से वो वर्ड का मीनिंग चेंज हो जाता है तो उसको हम बोलते हैं प्रीफिक्स। उसी प्रकार से वर्ड के एंड में अगर कुछ लगता है, जैसे कि रिस्पेक्ट के एंड में मैं फुल लगा दूंगी तो क्या हो जाएगा, रिस्पेक्टफुल, ये एडजेक्टिव बन गया, है ना। तो ये क्या अपना हो गया, ये सफिक्स हो गया, ठीक है। बहुत आसान होता है, ये भी ज़्यादा आता तो नहीं है बट आपके कॉलेजेस सेमेस्टर प्रीलिम्स में देखने को मिलता है, बोर्ड एग्जाम में तो नहीं आया है वैसे, ठीक है। एडजेक्टिव नाउन्स आपको पढ़ना है, फ्रेजल वर्ब अपना ट्वेंटी थर्ड टॉपिक है, क्लॉजेज एंड लास्ट अपना है ट्वेंटी फिफ्थ टॉपिक जिसका नाम है आइडियम्स यानी मुहावरे। syllabus में मेंशन है, syllabus आपके टेक्स्ट बुक में आप फर्स्ट पेज में चेक करोगे तो उधर पे ये सारी चीज़ें, ये लास्ट के कुछ कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं बट आज तक नहीं आए हैं, इसलिए मैंने आपको क्लियर क्लियर भी करा दी हूँ कि आपको जो लास्ट में मैंने कुछ टॉपिक्स जो बताई हूँ कंपोज द पोएम के बाद, ये आप नहीं भी पढ़ोगे तो चलेगा बट हाँ आपके पास टाइम है तो ज़रूर पढ़ लेना, ठीक है। रिस्क मत लेना, वैसे तो दो तीन मार्क्स का ही है, ठीक है। तो स्टार्टिंग के जो भी मैंने बताई हूँ tense, modal auxiliary, types of sentence, article, preposition, infinitive, degree of comparison, direct indirect, ये सारी चीज़ को प्लीज़ अभी से पढ़ना स्टार्ट कर। मैंने पिछले साल भी ग्रामर पे एक वीडियो बनाई थी इसी प्रकार की कि कौन-कौन से ग्रामर पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, और इतना सारा प्यार आप देख सकते हो, दो लाख से ज़्यादा बच्चों ने इस वीडियो को देखे, दस हज़ार से ज़्यादा इसमें लाइक्स आए हैं, तीन सौ से ज़्यादा कमेंट किए हैं। तो उससे मुझे पता चल गया कि इंग्लिश में बच्चे सबसे ज़्यादा डरते हैं ग्रामर से, राइट। तो ये जो मैंने आज वीडियो आपके लिए बना रही हूँ ये कौन सा है, टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री वाले बच्चों के लिए है। तो आपको वही सारे स्टेप्स फॉलो करने हैं जो मैंने इस वीडियो में बताई हूँ। आपको मैंने जो लिस्ट दे दी हूँ इसको लिख के मुझे Instagram पे डीएम करिए, ठीक है। जो भी बच्चों का डीएम आएगा, आप लोग ग्रामर से रिलेटेड जो भी टॉपिक पे डिमांड करोगे उस पर मैं ज़रूर वीडियो लाऊंगी, ठीक है। जो भी टॉपिक आप पढ़ रहे हो सबसे पहले उसका मीनिंग गूगल में सर्च करिए, ठीक है, ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग हो कि टॉपिक का मतलब क्या है। आधी क्लैरिटी तो वहीं से आ जाती है, राइट। तो सारे टॉपिक पे टिक हो जाना चाहिए ताकि कॉन्फिडेंस रहे कि हाँ मैंने पूरा syllabus, हाँ मैंने पूरे ग्रामर पढ़ के गया हूँ, जो भी आएगा कर लूँगा, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि ग्रामर में क्या-क्या पढ़ना है। लास्ट वीडियो में मैंने बताई थी कौन-कौन से राइटिंग स्किल पढ़ने हैं, तो मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए मैंने कौन से चार राइटिंग स्किल आपको पढ़ने के लिए बोली हूँ। मैं भी तो देखूँ ज़रा आप लोग कितने अच्छे से वीडियो देखते हो। हाँ, नेक्स्ट वीडियो अपने आने वाली है पेपर पैटर्न के ऊपर, यानी कि आपका जो अस्सी मार्क्स का क्वेश्चन पेपर आने वाला है English Subject का, उसमें कौन से क्वेश्चन कितने मार्क्स के लिए होने वाले हैं, ठीक है। ये पूरा पूरा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय एवरीवन।